बुनियादी घटा के वीडियो में स्वागत है। पहले हम बुनियादी जोड़ को थोड़ा दोहराते हैं। यदि मैं कहूँ चार धन तीन, चार धन तीन, इसका क्या अर्थ हुआ? चार धन तीन कितने होते हैं? हमने देखा कि इसे करने के दो तरीके हैं। हम कह सकते हैं कि हमारे पास कोई चार चीज़ें हैं। मान लीजिए हमारे पास एक, दो, तीन, चार गेंदें हैं खेलने के लिए। एक, दो, तीन, चार गेंदें खेलने के लिए। और मान लीजिए मेरे पास तीन और गेंदें हैं खेलने के लिए। एक, दो, तीन। इस तरह हम देख पाए चार धन तीन तो हमारे पास कुल कितनी गेंदें हुई? हम तीन में चार जोड़ते हैं, कुल कितने हुए? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। इस तरह हमारे पास कुल सात गेंदें हुई। इसे करने का एक और तरीका हम देख सकते हैं और वो है संख्या रेखा खींचकर। मैं इसे पीले रंग में करूँगा। अरे ये तो पतली है। मैं इसे पीले रंग में करूँगा क्योंकि हमारी गेंदें पीली हैं। ये हमारी संख्या रेखा है। मैं इस पर सभी संख्याएँ लिखता हूँ। शून्य, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। आप इस बारे में सोच सकते हैं। अच्छा तो हम संख्या रेखा पर हैं, हम चार से शुरू करते हैं, ठीक? ये चार है और हमें इसमें तीन जोड़ना है। हम संख्या रेखा पर तीन बढ़ेंगे। इस तरह हम एक, दो, तीन बढ़ते हुए सात पर पहुंचेंगे। आप कह सकते हैं यदि हमारे पास चार हैं और हमें तीन और मिले तो सात होता है, या चार से तीन आगे बढ़ें तो भी सात होता है। तो अब घटाना क्या है, जिसके लिए ये वीडियो है। मैं जोड़ने के बारे में बात करके अपना वक्त जाया नहीं करूँगा। तो हम चार घटा तीन का उदाहरण लेते हैं। ये किसके बराबर होगा? मजेदार बनाने के लिए इसका रंग बदलते हैं। तो चार घटा तीन के बराबर क्या होगा? घटाना जोड़ने के उलट है। जोड़ में आप हमेशा कुछ बढ़ाते हैं, कुछ मिलाते हैं। मैं जोड़ना दर्शाने के लिए जोड़ शब्द का इस्तेमाल नहीं करना चाहता, मगर यहाँ पर आप वही कर रहे हैं। हमारे पास चार गेंदें थी, फिर तीन गेंद और मिली, घटाने में हम इन्हें हटा देते हैं। इस उदाहरण में यदि मैंने चार गेंदों से शुरू किया, मान लो चार गेंद हैं, यदि मैं तीन घटाता हूँ या तीन जोड़ने और सात तक पहुँचने के बजाय मैं तीन हटाता हूँ, या मान लें कि ये गेंदें मैं आपको बांट दूँ।
अच्छा तो इन चार में से तीन हटाते हैं, हम कहेंगे ये एक गई, ये एक गई और ये एक और गई। हमारे पास कितनी गेंदें बचेंगी? अच्छा तो ये अकेली है जिसे मैंने हटाया नहीं या बांटा नहीं। इस तरह हमारे पास एक गेंद बचेगी। यही गेंद होना ज़रूरी नहीं है, मैं किसी और गेंद को भी हटा सकता था। इसे देखने का दूसरा तरीका है, हम गेंदों के रंग की संख्या रेखा खींचते हैं। ये संख्या रेखा है और मैं इस पर ये सभी संख्याएँ लिखूँगा। शून्य, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। ये संख्या रेखा और आगे भी बढ़ सकती है। कोई संख्या सबसे बड़ी नहीं होती। आप किसी संख्या की कल्पना करें, मैं उससे एक बड़ी संख्या सोच सकता हूँ। इसलिए हम यहाँ तीर का निशान बनाते हैं जो बताता है कि ये और भी बड़ी हो सकती है। फिर से घटाने की बात करते हैं तो चार गेंदों से शुरू करते हैं, ठीक? जब हमने तीन जोड़े, धन तीन, हम संख्या रेखा पर चार स्थान दाएँ गए क्योंकि दाईं तरफ़ संख्या का मान बढ़ता है। इस तरह हम चार से पाँच पर एक अधिक, पाँच से छह दो अधिक और सात पर पहुँचे जो तीन अधिक है। तो अब हम क्या करें? आपको क्या लगता है? क्योंकि हम इसमें से निकाल रहे हैं, हम कुल गेंदों में से कम कर रहे हैं। इस तरह हम एक निकालते हैं, तीन रह जाती हैं, दो निकालते हैं, दो रह जाती हैं, तीन निकालते हैं, हमने तीन हटाई, ठीक? इस तरह हम संख्या रेखा पर तीन पीछे लौटते हैं और एक पर पहुँचेंगे और यहाँ पर एक है। तो याद रखें, जोड़ना किसी चीज़ में कुछ और मिलाना है। घटाने में आप कम करते हैं। यदि आप संख्या रेखा पर विचार करें तो जोड़ना संख्या रेखा पर उस मात्रा से आगे बढ़ाना है। इस मामले में हम संख्या रेखा के साथ तीन अंक बढ़े और सात पर पहुँचे। घटाने के मामले में हम संख्या रेखा पर कम करते हैं, इसलिए जो मात्रा हमें घटानी है उतना कम करते हैं। यहाँ हमने तीन कम किए तो हम पीछे गए एक, दो, तीन और हम एक पर पहुँचे। इसे देखने का एक और तरीका है, यदि मेरे पास चार चीज़ें हैं और इनमें से तीन किसी को देता हूँ या तीन खो जाएँ तो मेरे पास एक रह जाएगी। अब मैं आपको घटाने के बारे में कुछ रोचक बातें बताता हूँ। हम जानते हैं कि चार घटा तीन बराबर एक होता है। मेरी मानिए ये बहुत दिलचस्प है। चार घटा एक क्या होता है? आ, हम आ, कोई भी उदाहरण ले सकते हैं। हम अमरूद का उदाहरण ले सकते हैं। मान लो मेरे पास एक, दो, तीन, चार अमरूद हैं।
मान लो मेरे पास चार अमरूद हैं, हम यही उदाहरण लेते हैं। यदि मैं एक खा लेता हूँ तो इनमें से एक कम हो जाएगा, मेरे पास कितने अमरूद रहेंगे? अच्छा तीन, एक, दो, तीन। तो चार घटा एक बराबर तीन। जब हमने इसे संख्या रेखा पर किया, यदि हमने चार से शुरू किया और एक घटाया, इस तरह एक पीछे जाते हैं और हम तीन पर पहुँचे। किसी भी तरह करें, क्या ये रोचक नहीं है? चार घटा तीन बराबर एक और चार घटा एक बराबर तीन। अब आप कहेंगे मैंने वही संख्याएँ चुनी हैं जिससे यही सिद्ध होगा, लेकिन वास्तव में यह हमेशा सच होता है। अच्छा तो ज़्यादा तकनीकी बातें नहीं करते हैं, लेकिन आप ऐसी चीज़ के नज़दीक पहुँचे हैं जो आगे शायद बीज गणित में सीखेंगे, इसलिए अभी मैं इस बारे में बात नहीं करना चाहता। अभी आपको एक और रोचक चीज़ दिखाऊँगा। तो ये आया कहाँ से? ये भी इसी बात पर आधारित है कि तीन जमा एक बराबर चार। मैं आपको उलझाना नहीं चाहता, माफ करें। एक और रोचक चीज आपको दिखाऊँगा। तीन धन एक क्या होगा? तीन धन एक क्या है? ये आसान है, बुनियादी जोड़ से आप ये जानते हैं। आप संख्या रेखा पर तीन से शुरू करके उसमें एक जोड़ते हैं, आप कहाँ पहुँचे? चार पर पहुँचे। तीन धन एक बराबर चार। या आपने संख्या रेखा पर एक से शुरू किया और तीन जोड़े, एक, दो, तीन, और आप चार पर ही पहुँचे, ठीक? तो हमने जाना कि आप दोनों तरीके से कर सकते हैं और इन दोनों के चार बराबर हैं। आप यहाँ क्या देखते हैं? मैंने यहाँ काफी कुछ चीजें लिखी हैं और वे सभी एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। एक धन तीन बराबर चार, तीन धन एक बराबर चार, चार घटा एक बराबर तीन। चार में से एक घटाने पर तीन पर पहुँचना बिल्कुल वैसे ही है जैसे आप कहते हैं कि तीन धन एक बराबर चार, ठीक? इसका मतलब है यदि मैं एक में तीन जोड़ता हूँ तो चार होगा। इसका मतलब है यदि मैं चार में से एक कम करूँगा तो तीन होगा। इसलिए मैंने चार से शुरू किया, पीछे लौटा, तीन पर पहुँचा। इसका मतलब है यदि मैंने तीन से शुरू किया, एक आगे बढ़ा और चार पर पहुँचा। उम्मीद है इससे आप घटाने के बारे में थोड़ा समझ गए हैं। अगले वीडियो में मैं बुनियादी घटा के कुछ और सवाल हल करके बताऊँगा और आप घटाने का अभ्यास करने के लिए तैयार हो जाएँगे। फिर मिलते हैं।